नमस्कार दोस्तों, Caution Study के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो हम UPPCL से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इलेक्ट्रीशियन थ्योरी के महत्वपूर्ण ये प्रश्न है। तो हम शुरू करते हैं। आज का हमारा कोई पहला क्वेश्चन कह रहा है, आरएमएस का उच्चतम मान कितना होता है? तो दोस्तों आरएमएस का उच्चतम मान कितना होता है? तो आरएमएस का उच्चतम मान जो है जीरो दशमलव सेवन जीरो सेवन होता है। आरएमएस का उच्चतम मान कितना होता है? जीरो दशमलव सेवन जीरो सेवन होता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, ट्रांजिस्टर में कितने जंक्शन होते हैं? ट्रांजिस्टर में दोस्तों कितने जंक्शन होते हैं? तो यहाँ पर ट्रांजिस्टर में हमारे कितने जंक्शन होते हैं? तो ट्रांजिस्टर में दो जंक्शन होते हैं। ट्रांजिस्टर में कितने जंक्शन होते हैं? दो जंक्शन होते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है, खांचे तथा झुर्रियों को काटने के लिए किस छैनी का प्रयोग किया जाता है? खांचे तथा झुर्रियों को काटने के लिए किस प्रकार की छैनी का प्रयोग करते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से किस प्रकार का छेनी का उपयोग करते हैं? तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? क्रॉस कट। क्रॉस कट जो है यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार हमारा क्या कह रहा है, सोलेनाइड की लंबाई किससे उसके व्यास से होती है? सोलेनाइड की लंबाई उसके व्यास से होती है, तो किसके व्यास के बराबर होती है दोस्तों? जो सोलेनाइड की लंबाई होती है वो जो है उसके व्यास से होती है तो अधिक होती है। कै-, कैसी होती है? उसके व्यास से लंबाई जो होती है उसके व्यास से अधिक होती है। मतलब सोलेनाइड की जो लंबाई होती है सोलेनाइड के व्यास से अधिक होती है दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ। आइए क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच हमारा कह रहा है, तारों को बिना जोड़ लगाए तार की लंबाई बढ़ाने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? तारों को बिना जोड़ लगाए तार की लंबाई को बढ़ाने के लिए हम किस चीज़ का प्रयोग करते हैं दोस्तों? तो जो यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? कनेक्टर का प्रयोग करते हैं। तारों को बिना जोड़ लगाए उसकी तार की लंबाई को बढ़ाने के लिए कनेक्टर का इस्तेमाल किया जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है, फेस वायर को हमेशा किससे कंट्रोल करना चाहिए? फेस वायर को हमेशा किससे कंट्रोल करना चाहिए दोस्तों? तो जो हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? स्विच से। फेस वायर को हमेशा स्विच से कंट्रोल करना चाहिए। आइए क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है, एसी के एक पूर्ण साइकिल में कितनी इलेक्ट्रिक डिग्री होती है? एसी के एक पूर्ण साइकिल में कितनी इलेक्ट्रिकल डिग्री होती है? तो कितनी होती है मित्रों? तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा तीन सौ साठ हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन कह रहा है, ट्रांसफार्मर कितने सॉरी, ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर कार्य करता है दोस्तों? तो जो ट्रांसफार्मर होता है वो म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ट्रांसफार्मर जो होता है वो म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फार्म फैक्टर का मान कितना होता है? फार्म फैक्टर का मान दोस्तों कितना होता है? तो फार्म फैक्टर का मान जो यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा कितना हो जाएगा? एक दशमलव एक एक। फार्म फैक्टर का मान कितना होता है? एक दशमलव एक एक होता है। अगला क्वेश्चन है, एक कूलाम में कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं? एक कूलाम में कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं दोस्तों? तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा छः दशमलव दो नौ गुणे दस घाते अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। छः दशमलव दो नौ गुणे दस की घाते कितना हो जाएगा? अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। वैसे भी आपके बुकों में लिखा रहेगा छः दशमलव दो पाँच, छः दशमलव दो पाँच गुणे दस घाते अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, अगर ये भी ऑप्शन में है तो ये भी हमारा सही हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा? छः दशमलव दो पाँच गुणे दस घाते अट्ठारह इलेक्ट्रॉन या छः दशमलव दो नौ भी अगर आ जाता है तो इस ऑप्शन के अनुसार छः दशमलव दो नौ यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, बिजली के उपकरणों में लगी आग को किससे बच, बचाना चाहिए? बिजली के उपकरणों से लगी आग को किससे बचाना चाहिए? तो जो कि यहाँ पर हमारे चार ऑप्शन दिए गए, इस चार ऑप्शनों में हमारा कौन सा ऑप्शन सही है? तो दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड से अगर हम बुझाते हैं तो सेफ है। तो यहाँ पर हम किसका उपयोग करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है आग को बुझाने वाला यंत्र होता है, इसी का प्रयोग करके हम बिजली की, की आग को बुझाते हैं। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, सीढ़ियों की वायरिंग में कौन सा सुविचार लगा लगता है? सीढ़ियों की वायरिंग में कौन सा सुविचार लगता है? तो यहाँ पर जो हमारा दोस्तों आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? Two way डैम्बलर। Two way डम्बलर होता है, तो ये सीढ़ियों पर प्रयोग किया जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। बैटरी चार्जिंग के समय क्या सावधानियां बरतनी चाहिए? बैटरी को चार्जिंग के समय क्या सावधानी बरतनी चाहिए दोस्तों? तो हमारा यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। जैसा कि जो है बैटरी चार्जिंग का स्थान खुला, हवादार तथा रोशनी वाला होना चाहिए, एकदम सही है दोस्तों। तेजाब को पानी में बूंद बूंद कर करके हमको डालना चाहिए, ये भी सही है। बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट दिए हुए निश्चित नाम तक होना चाहिए, तो दोस्तों ये भी सही है। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर हो जाएगा सभी आंसर सही हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है, उड़े फ्यूज को बदलने बदलते समय क्या करना चाहिए? जैसा कि क्वेश्चन में कह रहा है कि अगर फ्यूज है, फ्यूज अगर जो है ख़राब हो जाए तो ऐसे कंडीशन में क्या करना चाहिए दोस्तों? तो यहाँ पर मेन स्विच को बंद कर देना चाहिए, ये भी एकदम सही है। दोष ढूंढना चाहिए कि क्यों ऐसा हुआ है कि फ्यूज ख़राब हो गया, ये भी सही है। आ, अगला ऑप्शन है दोनों। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा दोनों यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि जो है हमको यहाँ पर दोनों का प्रयोग करना पड़ेगा। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है किसी विद्युत सर्किट को चालू या बंद करने के लिए क्या इस्तेमाल होता है? किसी विद्युत सर्किट को चालू या बंद करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर हम किसका उपयोग करते हैं? तो स्विच यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। कोई भी सर्किट है उसको चालू या बंद करने के लिए हमको स्विच का प्रयोग करना पड़ता है। आइए क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं कि इसमें जो है कोई भी चार्ज नहीं होता, किसमें कोई भी प्रकार का चार्ज नहीं होता है। न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, परमाणु, अणु, यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। न्यूट्रॉन में कोई प्रकार का आवेश नहीं पाया जाता है, कोई प्रकार का चार्ज नहीं पाया जाता, ये उदासीन होता है। जबकि अगर हम इलेक्ट्रॉन की बात कर, बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉन पर जो है minus one point six into ten power minus उन्नीस कूलम का आवेश पाया जाता है। जबकि अगर हम प्रोटॉन की बात करते हैं तो प्रोटॉन पर क्या कौन सा आवेश पाया जाता है? तो प्लस एक दशमलव कितना पाया जाता है? एक एक दशमलव छः गुणे दस आते माइनस उन्नीस कूलाम जो है ये प्रोटॉन पर पाया जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है लैंप हीटर एवं विद्युत प्रेस किस प्रकार पर कार्य करती है? लैंप हीटर एवं विद्युत प्रेस किस प्रभाव पर कार्य करती है? तो दोस्तों ये जो होती है ये किस प्रकार करती है? विद्युतीय ऊष्मा, विद्युतीय ऊष्मा के सिद्धांत पर कार्य करती है। अर्थात लैंप हीटर एवं विद्युत प्रेस जो है विद्युतीय ऊष्मा प्रभाव पर कार्य करती है। आइए क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं। घरों, कार्यालयों तथा होटलों में कौन सी वायरिंग की जाती है? तो दोस्तों आपको पता है कि जैसा कि अगर घर में वायरिंग या होटल में वायरिंग की जाती है तो ये समांतर क्रम में की जाती है। किस क्रम में की जाती है? तो समांतर क्रम में की जाती है। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन के अनुसार जो है कंडीशनर कंड्यूट पाइप वायरिंग प्रयोग किया जाता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है किलोग्राम तथा पाउंड किसकी इकाई है? किलोग्राम तथा पाउंड किसकी इकाई है? तो दोस्तों ये किसकी इकाई है? यहाँ पर हमारा जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? जैसा कि पदार्थ है, भार है, वेग है, गति है, तो यहाँ पर हमारा भार आंसर हो जाएगा। किलोग्राम या पाउंड जो होती है ये जो है भार की इकाई होती है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है अणु का छोटा से छोटा भाग जो रासायनिक क्रिया में भाग ले सकता है उसे क्या कहते हैं? अणु का छोटा से छोटा भाग जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है उसे क्या कहते हैं दोस्तों? तो उसे हम परमाणु कहते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कह रहा है इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट और क्या कह को और क्या कहते हैं? जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट होता है उसका दूसरा नाम क्या है दोस्तों? तो उसका दूसरा नाम एक्विट जो है कंपोनेंट्स कहलाता है। क्या कहलाता है? एक्विट कंपोनेंट्स कहलाता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तारों को पकड़ने या मोड़ने के लिए या जो इंसुलेशन या इंसुलेशन को उतारने के लिए हम कौन सा औजार का प्रयोग करते हैं?
तो जैसा कि ऑप्शन में हमारा पेचकस है, हैक्सा है, कम्बिनेंस क्लास है या टेस्टर है। तो टेस्टर का प्रयोग हम कहाँ पर करते हैं दोस्तों? तो टेस्टर का प्रयोग तो हम जैसे ये देखते हैं कि कौन सा पॉजिटिव है, कौन सा निगेटिव है, धारा प्रवाहित हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसकी सबकी जाँच करने के लिए हम टेस्टर का प्रयोग करते हैं। पेचकस होता है, पेचकस के लिए हम किसी चीज़ को खोलने के लिए करते हैं। तो यहाँ पर जो हैक्सा हैक्सा जो होती है किसी चीज़ को काटने के लिए, लेकिन यहाँ पर जो है जो कम कम्बिनेशन क्लास होता है, कम्बिनेशन जो क्लास होता है, इसका प्रयोग जो है हम जो है इंसुलेशन को या मरोड़ने के लिए ये सब या ता, तारों को पकड़ने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर तेईस करते हैं, पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस हमारा कह रहा है, लोड पर किसी लाइन में चलने वाली करंट को क्या कहते हैं? लोड पर किसी लाइन में चलने वाली करंट को क्या कहते हैं? तो दोस्तों क्या कहते हैं? तो उसे लाइन करंट कहते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसके फिलामेंट बनाए जाते हैं, किसके फिलामेंट भी बनाए जा सकते हैं? तो फिलामेंट जो होता है दोस्तों किस चीज़ के बनाए जाते हैं? तो फिलामेंट जो होते हैं कार्बन के बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, फेंसिंग की ऊंचाई ज़मीन से कितने मीटर पर होनी चाहिए? फेंसिंग की जो ऊंचाई होती है ज़मीन से कितने मीटर पर होनी चाहिए दोस्तों? तो एक दशमलव पाँच मीटर यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, बिजली के, बिजली पर लगी आग पर निम्न में से क्या इस्तेमाल किया जाता है? बिजली पर जो आग लगती है, बिजली के द्वारा जो आग लगती है उस पर हम किस चीज़ का प्रयोग करते हैं? तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पर हमारा चार ऑप्शन दिया गया, फार्म युक्त यंत्र, पानी, तेल, और चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त में कोई नहीं, या फिर हम यहाँ पर सी सी एल फोर ले लेते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा, अगर उपर्युक्त कोई नहीं लेंगे तो उपर्युक्त कोई नहीं हो जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पर सी सी एल फोर का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। बिजली से लगी आग को बुझाने के लिए हम कि, किसका प्रयोग करते हैं, कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हम आज एंड करते हैं, शेष अगले वीडियो में पुनः आपसे मुलाकात करेंगे। और दोस्तों इसको अपने दोस्तों यारों में शेयर, सब्सक्राइब तथा ज़रूर शेयर ज़रूर करवाएं। अगले वीडियो में पुनः आपसे मुलाकात करेंगे। नमस्कार।